इस वक्त आप हमारे हाथ में एक दवाई का पैकेट देख सकते हैं। इसकी कीमत जानकर आप हैरान हो जाएंगे। इस दवाई का नाम है Resdiplam और इसकी कीमत है छः लाख बीस हजार आठ सौ पैंतीस रुपया। यही दवा है जो अयांश को बचाया हुआ है। जो Janmanch News से सवाल करते हैं, जो कहते हैं कि आप कहते थे कि अयांश की मृत्यु हो जाएगी अगर दो साल के भीतर Zolgensma injection नहीं लगता है, तो आज के तारीख में अयांश क्यों बचा हुआ है? तो मैं उन लोगों को जवाब देना चाहूँगा कि ये Resdiplam जो दवाई है बच्चे को दिया जा रहा है, जिसके वजह से बच्चे के बॉडी में एक्टिविटी हो रही है। सबसे पहले इस दवाई का कीमत देख लीजिए, साफ साफ आप स्क्रीन पर देख सकते हैं दवाई की कीमत क्या है। विशेष बात मैं नेहा सिंह से करता हूं कि नेहा जी, ये जो दवाई है छः लाख बीस हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपया का, पहले ये सब जिक्र नहीं होती थी, लेकिन आज के तारीख में जैसे जैसे सवाल किए जा रहे हैं, लोग के मन में तरह तरह की बातें सामने आ जाती है कि पहले सब बातें नहीं थी, अब छः लाख बीस हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपये बात कहाँ से आ गई।
सर मैं ये शुरू से बोल रही हूँ, इवन कि सर मेरा वीडियो भी बना था जब मैं स्टार्टिंग नवंबर में, लास्ट नवंबर में मैं गई थी बैंगलोर, उस टाइम वीडियो भी बना था कि मैं दवा लाने जा रही हूँ वहाँ, और यही दवा था सर, इसी दवा के सहारे ये तब से नवंबर से सर ये स्टार्ट हुआ है और ये लगातार ये दवा चल रहा है। तो सर उस टाइम वीडियो मेरा बना था, अगर आप नवंबर का वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा कि मैं बोली थी कि मैं Resdiplam दवा लाने जा रही हूँ और मैं वो लेकर आई थी सर। उसके बाद सर, उसके बाद हम लोग बैंगलोर चले गए, इसका ऑपरेशन वगैरह हुआ, अ, करीबन तीन चार महीने हम लोग बैंगलोर में रुके थे इसके ऑपरेशन के बाद। उसके बाद से तो सर कोई कोई आता ही नहीं था हमारे यहाँ कि अ, हम किसी को अपनी बात रख पाए। आप लोग के पास सर सोर्सेज है बताने के लिए, अ, जो भी चीज़ें हैं, आप लोग कैमरा है, ये जो भी चीज़ है, एक कम्युनिकेशन है। हमारे पास सर क्या है ऐसा कि हम दूसरे लोगों को बता पाए कि हम क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, Aayansh क्या है, कैसा है। कोई सर हमारे घर पे आते ही नहीं थे, कोई लोग नहीं आते थे कि Aayansh की हालत दिखाने के लिए या Aayansh कहाँ है या कौन सी दवा ले रहा है। तो सर दवा तो तभी से चल रही है, लेकिन हमारे पास कोई सोर्स नहीं था बताने के लिए।
यानी कि Aayansh को पर मंथ यह दवाई दी जा रही है।
यस सर, नवंबर से।
ये दवाई कब तक चलती है? एक मंथ का डोज है क्या इसमें?
ये सर एक महीने का चलता है। ये तो अभी खाली डब्बा है सर। अ, अ, ये अ, इसका टेम्परेचर सर आप देख सकते हैं दो डिग्री से लेके यहाँ पे है आठ डिग्री के बीच में ही रखना होता है इस दवा को।
हम्म।
अगर हम कहीं से लाते भी हैं तो सर ये आइस बॉक्स में ही ये लेकर आता है, बैंगलोर से आता है।
ये कहाँ से लाते हैं?
तो आप लोग पर मंथ जाते हैं क्या?
पहले, लेकिन अब मैं डिलीवरी यहीं पे करा। सर एक्सपेंस, हाँ एक्सपेंस बहुत ज़्यादा लगता है, जाने आने में सर बहुत खर्चा हो जाता था हमारा।
ऑनलाइन डिलीवरी। हम्म। अच्छा नेहा जी, ये जो पैसा है छः लाख बीस हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपया जो इसका कॉस्ट है, ये पैसा कहाँ से लगा रहे हैं आप?
सर ये लोगों ने जो दिया है, हेल्प किया था डोनेशन के पैसे से ही सर।
जी हाँ, नेहा सिंह से समझ सकते हैं, या जो छः लाख बीस हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपया है Resdiplam की, ये जो डोनेशन मिला है उसी पैसे से ये खरीदा जा रहा है और इसी दवा की वजह से अयांश बचा हुआ। क्या यही दवा है क्या मेन वजह?
बिल्कुल। यस सर, मेन यही दवा है और मेन यही सब मशीन है सर। अगर मशीन अगर सर इसमें से कोई भी हटा दिया जाए तो अयांश को बचाना मुश्किल है सर।
यानी कि ये सांस लेने वाला मशीन है, ये ये कफ का मशीन है,
सर मेनली ये कफ का जो मशीन है ना, ये सक्शन मशीन, अगर इस मशीन को आप हटा देंगे तो मुझे नहीं लगता है कि अयांश एक दिन भी जिंदा रह पाएगा।
हाँ
ये मशीन, यस सर, इसको कफ बहुत जल्दी जल्दी बनता है और अब वो कफ अगर गले में अगर मतलब रह जाए तो ये ना कुछ निगल पाएगा ना कुछ मुंह से फेंक पाएगा और सांस रुक जाएगा।
ये कफ मशीन है। और तस्वीर में समझ लीजिए, यह जो देख रहे हैं शरीर में लगा हुआ, इसे इससे कफ रिलीज किया जाता है और इस यही तंत्र है जो बच्चे को कफ रिलीज करता है। दूसरा तंत्र देख लीजिए, ये इस मशीन से बच्चे को सांस दिया जाता है जिससे बच्चे को सांस लेने में तकलीफ ना हो। वो भी जो मशीन देख रहे हैं वो भी थेरेपी के लिए, ये जो सीना है, छाती है, थेरेपी करने के लिए वो मशीन है।
थेरेपी के लिए, चेस्ट, चेस्ट थेरेपी के लिए
मशीन देख रहे हैं नेबुलाइजर, इससे लूज किया जाता है।
नेबुलाइजर।
ये चार जो मशीन है बहुत ही महत्वपूर्ण है बच्चे को बचाने के लिए।
ना ना ना।
और साथ साथ ये दवाई Resdiplam, समझ लीजिए, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक वो और ये बच्चा, इसी चीज़ों पर यह बच्चा बचा है। अगर ये दी जाए आज के तारीख में तो बच्चा बचेगा नहीं और बच्चा की मृत्यु हो जाएगी। इस Resdiplam को दिखाने के पीछे वजह यह है Janmanch News को, जो दर्शक समझते हैं कि अयांश क्यों बचा हुआ है दो साल के बाद, इस वीडियो से समझ सकते हैं कि आखिर S M A type one पीड़ित बच्चा क्यों बचा हुआ है। प्लीज़ दर्शकों, इस वीडियो को अयांश के हित में शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।